नमस्कार, मेरे पहरे देश बाच्चों, मैं आज एक बार थ्वीर कोरोना वैस्वीक महामाधी पर बात करने नहीं आपके बीश आया बाइस मार्च को जनता करिशु का जो संकन को हमने लिया था, एक राष्ट के नादे, उसकी सित्थी के लिए हर भारत वासी ने पूरी संबेदन सिल्का के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ, अपना योगदान दिया बच्चे, बुजूद, छोटे, बड़े, गरी, मद्यम्म, हर वर्ग के लोग, हर कोई परिक्षा की इस घरी में साथ आया जनता कर्फ्यू को हर भारत वासी ने सफल बनाया एक दिन की जनता कर्फ्यू से भारत ने दिखा दिया कि जब देश पर संकट आता है, जब मानुता पर संकट आता है तो किस प्रकारत है हम सभी भारतिया मिलकर भी एक जुड़ होकर उसका मतामला करते हैं आप सभी जनता कर्फ्यू के लिए उसकी सफलता के लिए प्रसुंसा के पात रहें साथियों आप करोना वैस्विक महामारी उस पर पूरी दुनिया की स्थिक को समाचारों के माध्यम से सुन भी रहे हैं और देख भी रहे आप यह भी देख रहे हैं कि दुनिया के समर्थ से समर्थ देशों को भी कैसे इस महामारे ने बिलकुल बेवस कर दिया है ऐसा नहीं है कि यह देश प्रयास नहीं कर रहे हैं या उनके पास समसाधन की कमी है लेकिन कोरोना वाइरस इतनी तेजी से फैल रहा है कि तमाम तयाया और प्रयासों के बावजुद् कि इन देशों में कि चनावती बढ़ती ही जा रही है कि इन सभी देशों के दो महिनों के अध्यान से जो निश्कर से निकल रहा है और एक्सपर्स भी यही कह रहे हैं इस वैस्ट्वी महमारी कोरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोशल डिस्टंसिंग सोशल डिस्टंसिंग यानि एक दूद्रे से दूर रहना अपने घरों में ही बंद रहना कोरोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है कोई रास्ता नहीं है कोरोना को भैलने से रोकना है तो उसके संक्रमर की जो साइकल है उस साइकल को तोड़ना ही होगा कुछ लोग इस गलत हैमी में है कि सोशल डिस्टंसिंग केवल मरीज के लिए बिमार लोगों के लिए आवशक है कि यह सोचना सही नहीं है कि सोशल डिस्टंसिंग हर नागरिक के लिए है हर परिवार के लिए है परिवार के हर सदस्ट के लिए है प्रधान मंत्री के लिए भी है कुछ लोगों की लापरवाई कि कुछ लोगों की गलत सोच कि आपको आपके बच्चों को आपके माता-पिता को आपके परिवार को आपके दोस्तों को और आगे तरतर के पुरे देश को अगर ऐसी लापरवाई जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकते हैं और यह कीमत कितनी चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अने भागों में लॉकडाउन कर दिया रहा है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हिल्थ सेक्टर के एक्सपर्ट्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुई है देश आज एक महत्वकों रिणे करने जाना है आज राद आज राद बारा बजे से पूरे देश में जान से सुनी है पूरे देश में आज राद बारा बजे से संपूर देश में संपूर लॉकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरित को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राज बारा बज़े से गणों से बहार निकलने पर पूरी तरव पाबंदी लगाई जा रही है कि देश के हर राज्य को हर केंद्र सासिक प्रदेश को हर जिले हर गाव हर कस्पे हर गली मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है कि ये एक तरह से कर्फ्यू ही है जंता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जंता कर्फ्यू से जड़ा जादा सक्त को कौरोना महामरी के खिलाफ निरनायक लड़ाई के लिए ये कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित दौर पर इन लॉकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठाने पड़ेगी लेकिन एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी बारत सरकार की देश के हर राजच सरकार की हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्राप्पिता है और इसलिए मेरी आप से प्राप्पना है और मैं हाद जो के प्राप्पना करता हूं कि आप इस समय देश में जहां भी है बही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में यह लॉकडाउन 21 दिन का होगा तीन सब्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आपसे बात की थी तब मैंने आपसे कहा था कि मैं आपसे कुछ सब्ता मांगने के लिए आया कि आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्तपुर्ण है है एक्सपर्स की माने तो कोरोना वायरस की संक्रमन साइक्ल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत अहोड़ है अगर ये 21 दिन नहीं समले तो देश और आपका परिवार 21 साथ पीशे चला जाए अगर ये 21 दिन नहीं समले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाए और मैं ये बात एक प्रधान मत्र के तो पर नहीं आपकी परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूं इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये 21 दिनों के लिए भूल जाए गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे साथियों आज के फैसले ने देश्व्यापी लॉकडाउन ने आपके घर के दरवाजे पर एक लक्ष्मन रेखा खीच दी आपको यह याद रखना है कि घर से बाहर पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम आपका सिर्फ एक कदम कोरोना जैसी कंभील महामारी को आपके घर में ले आ सकता है आपको यह याद रखना है कि कई बार कोरोना से संक्रमित व्यत्ति शुरुवाद में बेंकुल स्वस्तन अगता है वो संक्रमित है इसका पता ही नहीं चलता और इसलिए एहतियात बरतिये अपने घरों में रहिए वैसे जो जो घर में वो सोचल मेडिया पर नए नए तरीकों से बहुत इनोवेटिल तरीके से इस बात को बता रहे हैं एक बैनर जो मुझे भी पसंद आया मैं आपको भी यह बहुत कम शर्दों में संदेश दिखाना चाहता है कौरोना यानि कोई रोड पर ना निकलने कौरोना यानि कोई रोड पर ना निकले साथ यो एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि आज अगर किसी व्यक्ति में कोरोना वाइरस पहुंचता है तो उसके सरीर में इसके लक्षन दिखने में करी करी दिन लग जाके इस दौरान हो जाने अंजाने हर उस व्यक्ति को संकर्मित कर देता है जो उसके संकर्ट में आता है World Health Organization की रिपोर्ट बताती है कि इस महामारी से संकर्मित एक व्यक्ति सुनिए एक व्यक्ति सिर्व हप्ते दर दिन में सेर्कुडो लोगों तब इस बैमारी को पहुंचा सकता है यानि ये आपकी दरवतेजी से फ्लका है World Health Organization का ही एक और आंकड़ा बहुत महत्व हुआ है साथ जो दुनिया में कोरोना वाइरस से संकर्मित व्यक्तियों के संक्यां को पहले एक लाग तक पहुंचने में 67 दे सरसट दिन लग गए यानि एक लाग तक पहुंचने में सरसट दिन उसके पांद सिर्फ ग्यारा दिन में सिर्फ ग्यारा दिन में ही एक लाग नए लोग संकर्मित हो गए यानि दो लाग हो गए सोचिए पहले एक लाग लोग संकर्मित होने में सरसट दिन लगे और फिर इसे दो लाग लोगों तक पहुँचने में सिर्फ ग्याना दिन लगे ये और भी बयावा है कि दो लाग संक्रमित लोगों से तीन लाग लोगों तक ये बिमारी पहुचने में सिर्फ सिर्फ चार दिन लगे आप अंदर जा लगा सकते हैं कि कोरोना वाइरस कितनी तेजी से फ्यल पाई और जब यह फ्यलना शुरू करता है तो इसे रोकना बहुत मुश्किल होता है साथ क्यों यही बज़े हैं कि चीन, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, स्पेर, इटली, इराम, जशे अनेख देशों में जब करोना वाइरस ने फ्यलना शुरू किया तो आहालात बेग काबू हो गए हैं और यह भी याद रखिये, इटली हो या अमेरिका, इन देशों की स्वाथ पसेवा, उनके हस्पिटल, उनके हाँ आजूनिक समसादन, पूरी दुनिया में बहत्रेन है, उनकी व्यदस्ताएं बहत्रेन मानी जाती हैं, बाउजुदिस के, यह देश, कोरोना का प्रभाव कम नहीं कर भाए, सवाल ये, इस स्थिते में उमीद की किराण कहा है, उपाय क्या है, विकल्प क्या है, साथ्यों, कोरोना से निपट्टे के लिए उमीद की किराण, उन देशों से मिले अनुववव है, जो कोरोना को कुछ हद तक नियत्रित कर पाए, हटों तक इन देशों के नागरिक गरों से बार्व नहीं निकले, इन देशों के नागरिकों ने सत प्रतिशा, हंड्रेट परसंट, सरकारी निर्वेशों का पानल किया, और इसलिए ये कुछ देश अब इस महामारे से बाहार आने की और बढ़ रही है, हमें भी ये मान कर चलना चाहिए, कि हमारे सामरे सिर्प और सिर्प यही एक मार्ग है, एश्यव पंथा, हमें गर से बाहार नहीं निकलना है, चाहे जो हो जाएं, गर में ही लहना है, सोचल डिस्टंसिंग, प्रदान मर्त्री से लेकर के गाउं की छोटे से नागरी तब सब के लिए, करोना से तभी बचा जा सकता है, जब घर की लक्ष्मन रेखान न लागी जाता है। हमें इस महामारी के वाइरस का संक्रम रोकना है, इसके फैलने की चेन को तोड़ना है, साथ्यों, भारत आज उस टेश पर है, जहां हमारे आज के एक्षन तै करेंगे, कि इस बड़ी आपदा के प्रभाव को हम कितना कं कर सकते हैं, ये समय हमारे संक्रम को बार बार मजबूत करने का है, ये समय कदम कदम पर संयम भरत्य का है, आपको याद रखना है, जान है, तो जहान है, साथियों, ये धैरियर और अनुशाचन की घड़ी है, जब तक देश में लॉक्डाउन की स्थिती है, हमें अपना संकल्प निभाना है, अपना बचन निभाना है, मेरी आप से, हाथ चोड़ करके प्रात्ना है, कि घरों में रहते हुए, आप उन लोगों के बारे में सोचिए, उनके लिए मंगल काम ना करिए, जो अपना कर्टर के लिभाने के लिए, खुझ को खत्रे में डाल कर काम कर रहे हैं, उन डॉक्टर्स, उन नर्सेज, पैरामेडिकल स्टार्प, पैथोलोजिस, उनके बारे में सोचिए, जो इस महामारी से, एक एक जीवन को बचाने के लिए, दिन रात, अस्पताल में काम कर रहे हैं, अस्पताल प्रशाशन के लोग, एंबुलेंस जाने वाले ड्राइवर, वार्ड बॉइज, उन सफाय कमिल्चारियों के बारे में सोचिए, जो इन कठेन परिस्थित्यों में, दूसरों की सेवा कर रहे हैं, आप उन लोगों के लिए प्रांखना करिए, जो आपकी सुसायटी, आपके मंगलों, आपकी सड़कों, सारवजनिक स्थानों को, सैनिटाइज करने के काम में चुटे हैं, जिसमें और जिसके कारण इस वायरस का नामों निशान न रहें, आपको सही जानकारी देने के लिए, 24 गंटे काम कर रहे, मेडिया के लोगों के बारे में भी सोचिए, जो संक्रमण का खत्रा उठा कर, सड़कों पर आज पतालो मैं आप, आप अपने आसपास के पुलिस करियों के बारे में सोचिए, जो अपने घर, परिवार की जिनता किये मिना, आपको बचाने कर लिए, आपके परिवार को बचाने कर लिए, दिन, रात, डूटी कर रहे, और कई बार, कुछ लोगों के गुस्ता खेके भी शिकार हो जाते हैं, गुस्सा भी जेत रहे हैं, साथियों, कौरोनम, वैस्ट्विक महामारी से बनी स्थित्यों के बीच, केंद्र और देश भर की राज़ सरकार हैं, तेजी से काम कर रहे हैं, रोज मरा की जिन्दगी में, लोगों को असुविदा ना हो, इसके लिए निरंतर कोशिश कर रही हैं, सभी आवश्चक बस्तों के सप्लाइब बनी रहें, इसके लिए सभी उपाय किये गए हैं, और आगे भी किये जाएं गोई, निश्चित तोर पर संकर की ये बड़ी, करीबों के लिए भी, बहुत मुश्किल वक्त लेकर आई हैं, केंद्र सरकार, राज़ सरकारों के साथ, समार के अन्य संगत, सिविल सुसाइटी के लोग, करीबों को मुश्रिवत कम हो, इसके लिए दिदन तक जुटे को, करीबों की मदद के लिए, अनेक व लोग साथ आ रहा हैं, साथ क्यों, जीवन जीने के लिए, जो जरूरी है, उसके लिए, सारे प्रयासों के साथ ही, जीवन बचाने के लिए, जीवन बचाने के लिए, जो जरूरी है, उसे सरवच प्राथित्ता, देनी ही पड़े, इस वैश्विन महामारी से मुकाबला करने के लिए, देश की स्वास्त व सुमिधाओं को तैयार करने का काम, केंद्र सरकान लगादार कर रही है, महारत के बड़े चिकित्साव और अनुसंदान सहुस्तानों तथा स्वास्त विश्यसक्यों की सलाः और सुजहाओं पर काले करते हुए, सरकार ने निरलतर हैसले भी दिये, अब कोरोना के मरीजों के लाज के लिए, केंद्र सरकार ने आज 15,000 करोर रुप्ये का बाउधान किया है, इससे कोरोना से जूड़ी, टेस्टिग रजलिटीज, पर्स्टिनल प्रोटेक्टिव इक्विप्टेंट्स, आइसलेशन बेज, इसीउ बेज, वेंडिलेटर्स, और अन्य ज़रूरी साधनों के संज्ञा, तेजी से बढ़ाई जाएगी, साथी, मेडिकल और परामेडिकल मेंपावर के ट्रेनिंग का काम भी, किया जाएगा, मैंने राज्य सरकारों से अनुरूद किया है, कि इस समय, सभी राज्यों की पहली प्राद्विक्ता, सिर्फ और सिर्फ, स्वास्थ सेवाएं ही होनी चाहिए, हेल्थ केर ही प्राद्विक्ता होनी चाहिए, मुझे संतोस है, कि देश का प्राद्विक्त सेक्टर भी, पूरी तरह से, कंदे से कंधा मिलाकर, संकर्ट और संकर्मन की इस गड़ी में, देश वास्थों के साब खड़ा है, प्राद्विक्त लेप्स, प्राद्विक्त अस्पताल, सभी इस चुनावटिकों दौर में, सरकार के साथ काम करने के लिए आगे आ रहे हैं, लेकिन साथियों, ये भी ध्यांद अची है, कि ऐसे समय में, जाने अंजाने, कई बार, अफ़ाएं भी, बहुत जोड़ पकड़ा हैं, और अफ़ाएं उनके ट्राविल करने की तागत भी बहुत हैं, मेरा आप से आग्रह है, कि किसी भी तवर की अफ़ा, और अंत्र विश्वास से बचे, आपके द्वारा, केंद्र सरकार, राज सरकार, और मेडिवल फैटरिटी द्वारा दिये हैं, दिल्देश, और सुझाओं का पालन करना, बहुत ज़री हैं, मेरी आप से प्रातना है, इस बिमारी की लक्षणों के दवरां, पीना डॉक्तरों की सलाह के, कुई भी दमान न ले, किसी भी तरह का खिलवार, आपके जीवन को और खत्रे में डाल सकता है, साथियो, मुझे मिश्वास है, हर भार्पिय संकटिस गड़ी में, सरकार के, स्थानिय प्रसाशन के, निर्दाउश्व का पालन करेगा, 21 दिन का लॉक्टाउं, लंबा समय है, लेकिन, आपके जीवन की रक्षा के लिए, आपके परिवार की रक्षा के लिए, उतना ही महत्वपून है, हमारे पास यही एक महत्वपून रास्ता है, मुझे विश्वास है, हर हिंदुस्तानी, इस संकट कहां न सिर्फ सपलता से मुकाबला करेगा, बलकि इस मुझे घ्री से विजय होकर निकलेगा, आप अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, और आप्म विश्वास के साथ, कानून नियमों का पानन करते हुए, पूरी तरा सैयम परते हुए, विजय का संकट को करते हैं, हम सब इन बंधरों को स्विकार करें, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद,